क्या चीन अब भारत की बढ़ती ताकत से घबरा गया है? क्या भारत अब यूनाइटेड नेशन का स्थायी सदस्य बने बिना रुकेगा? दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी ताकत, लेकिन बिना वीटो पावर के, आखिर कब तक भारत को पीछे रखा जाएगा? इस वीडियो में हम जानेंगे कि कैसे भारत अब अपनी कूटनीति से चीन और दुनिया के सबसे बड़े देशों को झुका रहा है। इस महत्वपूर्ण अपडेट के साथ हम आपका स्वागत करते हैं। अगर आप ऐसे ही जानकारी से भरे और रोमांचक वीडियो देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं ताकि कोई अपडेट मिस न हो। भारत हमेशा से एक शांतिप्रिय और कूटनीतिक देश रहा है, लेकिन अब भारत की कूटनीति ने एक नया मोड़ ले लिया है। विदेश मंत्री S. Jaishankar के नेतृत्व में भारत ने वैश्विक स्तर पर अपना प्रभाव बढ़ा लिया है और अब इसे नजरअंदाज करना नामुमकिन है। ऑस्ट्रेलिया की ग्लोबल पावर शोधकर्ता लॉबी इंस्टीट्यूट की हाल ही में जारी की गई रिपोर्ट से यह साफ हो गया है कि भारत अब दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी ताकत बन चुका है। इस रिपोर्ट ने पूरी दुनिया को हैरान कर दिया, क्योंकि पहले भारत मिलिट्री पावर में जापान और रूस से पीछे था, लेकिन अब उसने उन्हें पछाड़ दिया है। भारत के इस उभार से सबसे ज्यादा परेशान कौन है? जी हाँ, चीन। जब अमेरिका और रूस ने भारत के स्थायी सदस्यता और वीटो पावर के लिए समर्थन दिखाया, तभी चीन ने इस प्रक्रिया में अड़चनें डालनी शुरू कर दी। चीन ने अपनी वीटो पावर का इस्तेमाल करते हुए भारत के लिए रास्ता मुश्किल बनाने की हर संभव कोशिश की। वीटो पावर, जो दुनिया के कुछ ही देशों के पास है, चीन ने इसका इस्तेमाल भारत के खिलाफ हथियार के रूप में किया, लेकिन भारत ने चीन को माकूल जवाब दिया। विदेश मंत्री S. Jaishankar ने हाल ही में संयुक्त राष्ट्र के मंच पर कड़ी टिप्पणी की, जिसमें उन्होंने यूनाइटेड नेशन के ढांचे को बदलने की मांग की। उन्होंने कहा कि एक ऐसी संस्था जो पूरी दुनिया का प्रतिनिधित्व करती है, उसमें पुराने कानूनों के साथ बदलाव लाना जरूरी है। यूनाइटेड नेशन का मौजूदा ढांचा दूसरे विश्व युद्ध के बाद बनाया गया था, जब दुनिया एक अलग दौर में थी, लेकिन आज की बदलती दुनिया में यह ढांचा अब प्रासंगिक नहीं रह गया है। भारत अब सिर्फ एशिया में ही नहीं, बल्कि पूरी दुनिया में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभा रहा है। चाहे वह जी बीस हो या ब्रिक्स, हर मंच पर भारत की उपस्थिति और उसका प्रभाव दिन ब दिन बढ़ता जा रहा है। भारत की सैन्य ताकत भी अब पहले से कहीं ज्यादा मजबूत हो गई है। हमारी सेना अब सिर्फ एशिया में ही नहीं, बल्कि दुनिया की तीसरी सबसे शक्तिशाली सेना बन चुकी है। हमारे पास अब अत्याधुनिक हथियार और तकनीक है, जो हमें वैश्विक मंच पर और मजबूती से खड़ा करते हैं। सिर्फ सैन्य ताकत ही नहीं, भारत की आर्थिक स्थिति भी तेजी से बढ़ रही है। दुनिया की पांचवी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था होने के साथ साथ भारत का व्यापार और निवेश का स्तर भी ऊंचाइयां छू रहा है। चीन को सबसे ज्यादा डर इस बात से है कि भारत की बढ़ती आर्थिक और सैन्य ताकत कहीं उसके प्रभुत्व को चुनौती न दे दे। इसी डर की वजह से चीन भारत के स्थायी सदस्यता के मार्ग में अड़चने डाल रहा है। वीटो पावर एक ऐसा हथियार है जो किसी भी प्रस्ताव को पास होने से रोक सकता है। इसे पांच देशों अमेरिका, रूस, चीन, फ्रांस और ब्रिटेन के पास सुरक्षित रखा गया है। लेकिन आज की वास्तविकता में क्या फ्रांस और ब्रिटेन को यह विशेषाधिकार मिलना चाहिए जबकि वे 27 सबसे पावरफुल देशों की लिस्ट में भी नहीं है? हालिया global power index में जहां अमेरिका और चीन पहले और दूसरे स्थान पर है, वहीं रूस अपनी पोजीशन से खिसक कर छठवें नंबर पर चला गया है और भारत अब तीसरे स्थान पर मजबूती से खड़ा है। लेकिन फ्रांस और ब्रिटेन इस सूची में कहीं नहीं है। आज के दौर में भारत को संयुक्त राष्ट्र का स्थायी सदस्य बनाना केवल सही कदम नहीं होगा, बल्कि यह समय की मांग भी है। जिस देश की वैश्विक ताकत इतनी बढ़ गई हो, उसे नजरअंदाज करना न सिर्फ अन्याय है, बल्कि यह वैश्विक संतुलन के लिए भी खतरा है। S. Jaishankar ने खुलकर कहा कि संयुक्त राष्ट्र के पुराने कानून अब प्रासंगिक नहीं रह गए हैं। इन कानूनों में बदलाव की आवश्यकता है ताकि संस्थान समय के साथ चल सके और वर्तमान में शक्तिशाली देशों का सही प्रतिनिधित्व कर सके। भारत अब केवल एशिया का प्रतिनिधित्व नहीं करता, बल्कि ग्लोबल साउथ का भी प्रतिनिधि बन चुका है। जो देश विकासशील थे, अब तेजी से उभर रहे हैं और भारत उनमें अग्रणी है। चीन की अड़चन डालने की कोशिशें उसे वैश्विक मंच पर अलग थलग कर रही है। जहां अमेरिका, रूस और अन्य प्रमुख देश भारत का समर्थन कर रहे हैं, वहीं चीन अकेला पड़ता जा रहा है। भारत के मजबूत कूटनीतिक संबंध दुनिया के प्रमुख देशों के साथ बन चुके हैं। चाहे वह अमेरिका हो, रूस हो या यूरोपीय यूनियन, भारत हर जगह अपने रिश्तों को मजबूत कर रहा है। वीटो पावर सिर्फ एक अधिकार नहीं है, बल्कि यह एक शक्ति है जो किसी देश को वैश्विक मंच पर सबसे महत्वपूर्ण बनाती है। भारत के पास दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी ताकत होने के बावजूद भी यह शक्ति नहीं है। यह एक बड़ी विडंबना है। अगर भारत को वीटो पावर मिलती है तो यह वैश्विक राजनीति को एक नया मोड़ दे सकता है।
भारत का दृष्टिकोण, उसकी नीतियां और उसके कूटनीतिक निर्णय पूरी दुनिया को प्रभावित करेंगे। यूनाइटेड नेशन का भविष्य अब इस बात पर निर्भर करेगा कि वह कैसे खुद को बदलता है। भारत जैसे देश का स्थायी सदस्यता मिलना न सिर्फ संस्थान के लिए, बल्कि पूरी दुनिया के लिए एक सकारात्मक बदलाव होगा। भारत अब सिर्फ क्षेत्रीय शक्ति नहीं, बल्कि एक वैश्विक नेतृत्व के लिए तैयार है। आने वाले समय में भारत का नेतृत्व वैश्विक राजनीति और अर्थव्यवस्था में महत्वपूर्ण भूमिका निभाएगा। क्या चीन भारत की इस उभरती ताकत को रोक पाएगा, या फिर भारत अपनी कूटनीति से विश्व मंच पर अपनी जगह बनाएगा? ये सवाल अब हर किसी के मन में है। तो दोस्तों, क्या आपको लगता है कि भारत को अब यूनाइटेड नेशन का स्थायी सदस्य बनना चाहिए? क्या चीन भारत के रास्ते में आ पाएगा? अपने विचार हमें कमेंट्स में जरूर बताएं। वीडियो को लाइक और शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें ताकि आपको ऐसे ही और अपडेट्स मिलते रहें।